हाँ जी, राम राम, नमस्कार आप सभी को। rajasthan classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत welcome है। दोस्तों बात करेंगे rajasthan gk के एक और महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है लोक देवियाँ। दोस्तों लोक देवियाँ ये टॉपिक अपने आप में एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। यहाँ से जो भी सवाल बनते हैं लगता ऐसा है कि बहुत ईजी है, लेकिन कई बार गलत कर बैठते हैं। इस प्रकार से हम लोक देवी के टॉपिक को कवर करेंगे। संपूर्ण टॉपिक दोस्तों कवर होगा, ठीक है, यानी ये पार्ट फर्स्ट रहेगा और उसके बाद इसका पार्ट टू भी आने वाला है। तो आप सभी से निवेदन है क्लास के आखिर तक जुड़े रहिएगा और आरएस के मॉडल पेपर प्रैक्टिस सेट भी आपके सामने जल्दी रखेंगे। देखिए शुरुआत में दो चार रखेंगे, अगर आप लोगों में इंटरेस्ट रहेगा देखने का तो मैं ज़रूर इसको कंटिन्यू रखूँगा और आप लोग शेयर करेंगे तो और भी। यस, चलिए दोस्तों शुरू करें। और वैसे टेलीग्राम गूगल वेबसाइट ये है आपकी, टेलीग्राम ये इस प्रकार से नाम से है, प्ले स्टोर जो है ये Rajasthan 360 नाम से है, प्ले स्टोर पर ऐप जो है Whatsapp Group का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप इजीली देख सकते हैं। दोस्तों बीएसटीसी का कंप्लीट कोर्स भी फ्री में ले सकते हैं। ये कहाँ से? rajasthan classes की वेबसाइट से ले सकते हैं, है ना। और अगर आप देना चाहो फिफ्टी रुपीज़ कि भाई मुझे फिफ्टी रुपीज़ देने हैं, तो Rajasthan 360 के से ले सकते हैं। ये एम सी क्यूज़ दोस्तों है, यानी एम सी क्यूज़ क्वेश्चन हम कह सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है ई बुक्स है, तो आप इसको देख सकते हैं। अच्छा दोस्तों आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि सोलंकी राजा सिद्धराज जय सिंह की इष्ट देवी कौन सी देवी थी? इस प्रकार से सवाल जो है पूछा जा सकता है आप सभी से। तो दोस्तों राइट आंसर त्रिपुर सुंदरी माता हो जाएगा, ऑप्शन सी। यही जो है ना पांचाल जाति की देवी भी मानी जाती है, त्रिपुर सुंदरी माता पांचाल जाति की कुल देवी भी मानी जाती है। बांसवाड़ा के तलवाड़ा में इसका, इस माता का मंदिर है दोस्तों, तलवाड़ा में इन माता का मंदिर है। और ध्यान रखना बारहवीं सदी में चांदा भाई नाम से व्यक्ति ने जीर्णोद्धार करवाया था इस मंदिर का। याद रखिए दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल था। इनमें से कौन सा मंदिर अभ्यारण्य में स्थित नहीं है बताइए। दोस्तों देखिए ये सवाल थोड़ा सा अलग ही लेवल का है, लेकिन जरूर नहीं पूछा भी जाए, पर ऐसा तो हो सकता है कि किस अभ्यारण्य में ऐसा हो सकता है। देखो केला देवी अभ्यारण्य में स्थित है, सीता माता अभ्यारण्य में आता है, सुंदा माता भी अभ्यारण्य में आता है, लेकिन, लेकिन दधिमती माता जो है ये नहीं आता। हालाँकि ये है कहाँ पे? गोट मांगलोद जो है नागौर और अजमेर की सीमा पर है दोस्तों। दाधीच ब्राह्मणों की कुलदेवी है, दाधीच ब्राह्मणों की, ब्राह्मणों की कुलदेवी है। अब आप ये भी कहेंगे कि सर हमें कैसे पता चलता है कि ये भाई दाधीच ब्राह्मणों की कुलदेवी है? तो देखो दधिमती माता का मंदिर है, यहाँ पर एक शिलालेख मिला है, इसमें दाधीच ब्राह्मणों के बारे में लिखा हुआ है। अगला सवाल है कि शाकंभरी माता किसकी कुलदेवी है? शाकंभरी माता किसकी कुलदेवी है? तो प्यारे साथियों चौहानों की कुलदेवी है शाकंभरी माता। और दूसरा मंदिर देखो, एक मंदिर कहाँ पर है? एक मंदिर तो शाकंभरी जयपुर में है, तो दूसरा मंदिर उदयपुर वाटिका, उदयपुर वाटिका झुंझुनू में है। उदयपुर वाटिका नहीं है, उदयपुर वाटी है ना, उदयपुर वाटी झुंझुनू में है दूसरा मंदिर। अगला सवाल है बीकानेर के राठौड़ों की कुल देवी दोस्तों मंदिर देख के पता चल गया होगा, माँ करणी माता, ठीक है। करणी माता को बीकानेर के राठौड़ों की कुलदेवी कहा जाता है। रेड्स ऑफ टेम्पल भी इन्हीं मंदिर को कहा जाता है, चूहों वाली देवी कहा जाता है दोस्तों। तो ये आपका सफ़ेद चूहों को यहाँ पे काबा कहा जाता है। एक कढ़ाई रखी गई है, उस कढ़ाई का नाम दोस्तों क्या है वो आप लोगों को बताना है, है ना, जल्दी से बताना दोस्तों, कढ़ाई का नाम क्या है यहाँ पे रखी हुई कढ़ाई का नाम। अगला सवाल है दोस्तों खोडियार माता मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो याद रखना खोडाल लोंगेवाला दोस्तों, खोडाल लोंगेवाला ये कहाँ पर पड़ता है? ये हमारे जैसलमेर में पड़ता है दोस्तों, और यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला सवाल है लोक देवी जीण माता का मंदिर है, लोक देवी जीण माता का मंदिर है, तो प्यारे दोस्तों ऑप्शन ए को लॉक करेंगे। रेवासा सीकर में है लोक देवी जीण माता का मंदिर और आडावाला पहाड़ियों में स्थित है, आ, है ना। तो याद रखना दोस्तों इंपॉर्टेंट सवाल है। और अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है कि लांगुरिया गीत और घुटकन नृत्य किस लोक देवी का प्रसिद्ध है या फिर किस लोक देवी के स्थान पर ये गाए या इसका नृत्य किया जाता है दोस्तों, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे हम बात करें तो कैला देवी को लॉक करेंगे दोस्तों, कैला देवी आप सभी का सही आंसर होगा, ऑप्शन ए को लॉक करेंगे आप सभी लोग। नेक्स्ट सवाल है कि निम्न में से कौन सा कथन, देखो हाँ केला देवी सही आंसर होगा, ठीक है, केला देवी का मंदिर करौली में है। और निम्न में से कौन सा कथन गलत है? चेचक की देवी शीतला माता को कहा जाता है, आई माता को बिलाड़ा माता कहा जाता है, जमुआई माता को जामंती भी कहा जाता है, त्रिपुर सुंदरी माता को तुरतई माता कहा जाता है। दोस्तों क्या कहा जाता है? तुरतई माता कहा जाता है, न कि तुरपति माता, तुरतई माता कहा जाता है। तो तलवाड़ा बांसवाड़ा में इनका मंदिर है। वसुंधरा राजे जो पूर्व मुख्यमंत्री थी उनकी ये इष्ट देवी है, पांचाल जाति की कुल देवी है, और जो गुजरात के सिद्धराज थे उनकी भी ये इष्ट देवी थी। अगला सवाल है कि इनमें ऐसा सही युग्म नहीं है, जमुआई माता जयपुर सही है, जोगनिया माता झालावाड़ सही है क्या? नहीं, गलत बात है। आशापुरी माता जालोर महोदरा में है दोस्तों, मोदरा या फिर महोदरा में है। चार भुजा देवी खमनोर राजसमंद में है वैसे, ठीक है। तो ये चीज़ें आप सबको पता ही है, लेकिन ये जोगनिया माता का मंदिर कहाँ पे है दोस्तों? ये भीलवाड़ा में है जोगनिया माता का मंदिर। इस प्रकार के सवाल पूछे गए हैं एग्जाम में, तभी आपके सामने रखे हैं। अगला सवाल है किस देवी के अष्टभुजी प्रतिमा मानसिंह प्रथम पूर्वी बंगाल राजा केदार से लेकर आए थे? तो यहाँ पे राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा शीला देवी दोस्तों, क्या होगा? शीला देवी हो जाएगा राइट आंसर, ऑप्शन बी को लॉक करेंगे। और हम बात करें ना मंदिर के निर्माण की या फिर जीर्णोद्धार की, तो मिर्जा राजा जय सिंह द्वारा जीर्णोद्धार हुआ था, ठीक है, ओके। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों कि जोधपुर के राठौड़ों की कुलदेवी के बारे में सवाल किया जा रहा है, तो नागणेची माता हो जाएगा दोस्तों, कुल देवी माता नागणेची माता, ऑप्शन बी को आप लोग लॉक करेंगे, ठीक है। और आदर आराध्य देवी या फिर ईष्ट देवी की जब बात आती है तो चामुंडा माता हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। ये चीज़ याद रखना। किस देवी ने आजीवन ब्रह्मचारिणी रहकर घोर तपस्या करी, कठिन तपस्या करी, है ना, तो यहाँ पे आप सभी का राइट। और उसके बाद जो है वो देवी के रूप में जो है लोक प्रसिद्ध हुई, तो वो है जीव जीर्ण माता दोस्तों। जीर्ण माता का मंदिर रेवासा, रेवासा सीकर में है, ठीक है। और इन्हें मधुमक्खियों वाली देवी भी कहा जाता है, भ्रामर देवी भी कहा जाता है, भंवरों वाली देवी भी कहा, काफ़ी नाम है दोस्तों। ऑप्शन ए आपका लॉक हो जाएगा। और अगला सवाल है, शीतला माता की सवारी कौन सी है इनमें से? शीतला माता की सवारी सीधी सी बात है इनमें से कोई नहीं है, आ, क्योंकि गदा है जो है वो है शीतला माता की सवारी। पुजारी कुमार जाति के होते हैं और मंदिर जो है ना चाकसू में बना हुआ है, चाकसू में बना हुआ है शील डूंगरी पहाड़ी पर, शील डूंगरी पहाड़ी पर, ठीक है। अगला सवाल है कि किस देवी की मूर्ति खंडित प्रतिमा में विराजित है? किस देवी की मूर्ति खंडित प्रतिमा में विराजित है? तो प्यारे दोस्तों देखो, चेचक की देवी बच्चों की संरक्षिका एक माता को कहा जाता है जिनका मा, जिनका नाम है शीतला माता। माँ माई, माता माई भी शीतला माता को ही कहा जाता है। मैंने देखो जरूरी नहीं ऐसा सवाल बने, मैंने यहाँ पे रखे हैं ये सारे, है ना। माई अनामा सेडल माता भी शीतला माता को ही कहा जाता है। तो कुल मिला के मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि यहाँ पर जो भी नाम आ रहे हैं, कोई भी नाम आपको ऑप्शन मिल जाए कि भाई किस देवी की मूर्ति खंडित प्रतिमा में विराजित है, कोई भी नाम आ जाए तो आपको वो नाम करना है। यहाँ पे उपरोक्त सभी होगा। किस देवी के मंदिर में गुर्जर जाति का प्रवेश निषिद्ध माना जाता है, है ना। हालांकि ये इस प्रकार के जो है कथन है दोस्तों, ये हमें याद रखने पड़ते हैं, कई बार एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। आई आई माता, ऑप्शन ए को लॉक करेंगे। बिलाड़ा में मंदिर है, रामदेव जी के शिष्य थे, मालवा से आए थे। अगला सवाल है, ढूंढाड़ के कछवा राजवंश की कुल देवी थी। ढूंढाड़ के कछवा राजवंश की कुल देवी जो है वो है जमुआ रामगढ़ में स्थित मंदिर जमुआई माता। दोस्तों ये जमुआई माता का प्राचीन मंदिर है, पहले रामगढ़ हुआ करता था, फिर नाम है जो जमुआई माता कर दिया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आइए दुल्हे राय ने निर्माण करवाया था। अगला सवाल देखो, अगला सवाल है कि जयपुर के कछवा राजवंश की आराध्य देवी कौन है? तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर आपका होगा शीला देवी। जयपुर के कछवा राजवंश की आराध्य देवी शीला देवी है। कौन लेकर आए थे? राजा मान सिंह लेकर आए थे केदार से, है ना, राजा मान सिंह लेकर आए थे। मान सिंह प्रथम जो जिन्होंने इसको स्थापित करा था मूर्ति को। और हाँ, एक चीज़ और याद रखना, ये महिषा मर्दिनी का स्वरूप है दोस्तों, शीतला माता, शीला शीला देवी माता, ठीक है। अगला सवाल है कि जीर्ण माता का मेला भरा जाता है, जीर्ण माता का मेला भरा जाता है। तो देखिए दोस्तों, चैत्र और अश्विन शुक्ल सप्तमी को नहीं भरा जाता, ये भरा जाता, मैं आपको बता दूं, चैत्र और अश्विन शुक्ल नवमी को भरा जाता है, शुक्ल नवमी को भरा जाता है। तो प्यारे दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन में है क्या, नहीं है तो ऑप्शन डी है जो सही आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं होगा। शेखावाटी क्षेत्र की कुलदेवी जो है मानी जाती है, लोक देवी मानी जाती है। दूसरा मंदिर दोस्तों भारोट कहो या मारोट कहो नागौर में है, है ना। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखो, एक बार पढ़ो सवाल को। राजस्थानी लोक साहित्य में लोक देवियों में सबसे लंबा गीत किस लोक देवी का है? तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा जीण माता। तो जीण माता का मंदिर कहाँ पर है? अभी हमने पढ़ा है दोस्तों कि बोले सर जीण माता का मंदिर जो है रेवासा सीकर में है, ठीक है, ओके। अगला सवाल देखते हैं, अगला सवाल देखें। और देखो एक चीज़ और याद रखना कि जो कनफटे जोगी होते हैं, है ना, ये इनकी गोत्र है कनफटे जोगी, और उनके द्वारा सारंगी और डमरू का प्रयोग करते हुए सारंगी व डमरू का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, उस समय कब, जब गीत गाते हैं लोक साहित्य लोक देवी का, तब की बात है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है कि चौहान वंश की आराध्य देवी कौन है? चौहानों की आराध्य देवी की बात करें दोस्तों जीण माता है। जीण माता को भ्रामरी माता भी कहते हैं, मीणा भी इनको अपनी लोक देवी मानते हैं। वैसे जीण माता ऑप्शन एक को लॉक करेंगे। करणी माता से संबंधित सही विकल्प नहीं है दोस्तों, क्या होगा राइट आंसर इसका? महाप्रयाण इनका सुआप गांव में हुआ था, ठीक बात है दोस्तों, ठीक है। महाप्रयाण इनका जो है ठीक बात यानी गलत बात है, सुआप में इनका जन्म हुआ था दोस्तों। पुजारी इनके चारण होते, पिताजी मेहाजी थे, इष्ट देवी तेमड़ राय जो कि जैसलमेर में मंदिर है वो है। लेकिन दोस्तों याद रखना महाप्रयाण इनका घिनेरों की तलाई के पास में हुआ था, घिनेरों की तलाई के पास में हुआ था, याद रखना, इंपॉर्टेंट सवाल है। और जन्म हुआ था सुआप गांव में, ठीक है। अगला सवाल है कि केला देवी से संबंधित निम्न में से गलत क्या है? आ, केला देवी से संबंधित निम्न में से गलत क्या है दोस्तों? तो मेला चैत्र शुक्ल द्वादश को मेला भरता है, नहीं, गलत बात है, ये अष्टमी को भरता है दोस्तों। केला देवी माता का मेला कब भरता है? चैत्र शुक्ल अष्टमी को भरा जाता है। गीत लांगुरिया है, नृत्य घुटकन है, अन्य नाम अंजना देवी है, अंजनी रो लालो है ना, इस प्रकार का भजन भी है इनके। अगला सवाल, नेक्स्ट सवाल है, बोहरा भक्त की छतरी किस मंदिर के सामने बनी हुई है? बताइए, बोहरा भक्त की छतरी किस मंदिर के सामने बनी हुई है? तो दोस्तों कैला देवी के सामने बनी हुई है, यानी ऑप्शन ए को आप सभी लोग लॉक करेंगे। कैला देवी मंदिर की प्रमुख जो विशेषता है वो है कनक दंडवत दोस्तों, याद रखना, ठीक है। अगला सवाल देखिए, देखो ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया कि बोरा भक्त की छतरी कहाँ पर है, किस मंदिर के सामने, तो कैला देवी मंदिर के सामने बनी हुई है।
किस देवी का मेला वर्ष में दो बार नहीं भरता दोस्तों, ये बताइए। तो देखो शीला देवी, करणी माता, दधिमती माता, दांत माता। तो दांत माता को हम लोग कह सकते हैं कि दो बार नहीं भरता, बाकी शीला देवी का दो बार, करणी माता का दो बार, दधिमती माता का दो बार, ये नवरात्रा में भरे जाते हैं, अश्विन और चैत्र नवरात्रा को, ठीक है। और दांत माता की बात करें, ये कोटा राज परिवार, कोटा राज परिवार की कुलदेवी मानी जाती है दोस्तों, याद रखना, ठीक है। अगला सवाल देखिए, किस देवी के थान को बडेर कहा जाता है, ये आपको बताना है दोस्तों। किस देवी के थान को बडेर कहा जाता है? तो आई माता के थान को बडेर कहा जाता है, आई माता के थान को बडेर कहा जाता है। और मंदिर को दरगाह कहा जाता है दोस्तों, याद रखना, मंदिर को दरगाह कहा जाता है। आई पंथी पंथ चलाया था इन्होंने, आई माता ने। आई माता रामदेव जी की शिष्या थी और हम बात करें तो ये मालवा से आए थे। नेक्स्ट सवाल है, आई माता के भक्त सीरवी जाति का मुख्य व्यवसाय है। आई माता के भक्त सीरवी जाति का मुख्य व्यवसाय है। तो दोस्तों ऑप्शन ए खेती, या फिर आप ऑप्शन में कृषि भी हो सकता है, लेकिन दोस्तों याद रखना ये सवाल पूछा गया है ऑलरेडी एग्जाम में। अगला सवाल है, चारण जाति के कुलदेवी है। चारण जाति की कुलदेवी वही है दोस्तों जो करणी माता हो जाएगा राइट आंसर, ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। और करणी माता स्वयं की कुलदेवी, करणी माता की कुलदेवी की बात करें तो तेमडेरा है, ठीक है, ओके। अगला सवाल है कि निम्न में से सही विकल्प नहीं है। तो देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से सही विकल्प नहीं है। चींक माता जयपुर ऑप्शन दे रखा है, शीतला माता जयपुर ऑप्शन दे रखा है, ऊंटाला माता उदयपुर ऑप्शन दे रखा है, विंध्यासिनी माता कोटा ऑप्शन दे रखा है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन सी होगा, विंध्यासिनी माता जो है कोटा में नहीं बल्कि उदयपुर में है। हारित ऋषि के समय की बात है दोस्तों, तब की जो है, जैसे कि मैं आपको बताऊं बप्पा रावल, बप्पा रावल के समय का मंदिर यहाँ पे बना हुआ है, विंध्यासिनी माता का मंदिर उदयपुर में। अगला सवाल है, जयपुर जिले की लोक देवी नहीं है। शीतला माता जयपुर है, जमुआई माता जयपुर है और शीला देवी माता भी जयपुर है। तो दोस्तों भुआल माता यहाँ पे नहीं है, ठीक है, ऑप्शन बी आप सभी का लॉक हो जाएगा। भुआल माता नागौर जिले में स्थित है, ठीक है। किसके मंदिर को भक्त दरगाह कहते हैं? तो आई माता हमने पढ़ा अभी, ठीक है, और थान को बडेर कहते हैं, थान को क्या कहते हैं? बडेर कहते हैं। और निज मंदिर को क्या कहते हैं? आई माता के मंदिर को कहते हैं दरगाह। तो ये चीज़ भी आप लोगों को याद रखनी है। अगला सवाल है, किस देवी का मंदिर मठ कहलाता है दोस्तों? किस देवी का मंदिर जो है मठ कहलाता है? तो वो है जो करणी माता हो जाएगा आपका ऑप्शन है। देशनोक में मंदिर है इनका, चूहों वाली देवी कहा जाता है। शीतला माता का मेला कब भरा जाता है दोस्तों?
तो चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है, यस या नो? शीतला माता का मेला, बोले सर चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरा जाता है, बिल्कुल। तो ऑप्शन डी आप सभी का लॉक हो जाएगा। कृष्ण पक्ष इसमें दिया हुआ, लेकिन ये माघ का है, होगा नहीं। कृष्ण पक्ष में अष्टमी को भरा जाता है दोस्तों शीतला माता का मेला। और जब हम बात करें तो बासियोड़ा, जैसे हम कह सकते हैं ठंडा भोजन जो पूजा जाता है, ठंडे भोजन से माता जी का पूजन होता है और मतलब जैसे बासोड़ा कहा जाता है, ठीक है। और हर घर में पूजे जाते हैं, इन माता जी को पूजा जाता है। अगला सवाल है, सब तीर्थों की नानी किस कहा जाता है? सब तीर्थों की नानी को, नानी तो सांबर को कहा जाता है दोस्तों। ऑप्शन ए आपका लॉक हो जाएगा, ठीक है। और शाकंभरी माता का दूसरा मंदिर कहाँ पर है? अभी हमने बात करी थी दोस्तों उदयपुर वाटी। उदयपुर वाटी कहाँ पर है? ये आपके झुंझुनू में है दोस्तों। उदयपुर वाटी कहाँ पे? झुंझुनू में है, यानी ऑप्शन सी, सी को लॉक करेंगे। शाकंभरी माता का मंदिर निज मंदिर तो जयपुर में, दूसरा मंदिर आपके उदयपुर वाटी में है, ठीक है, मलय केतु पर्वत पर है। अगला सवाल है, जमुआई माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? सॉरी, किसने बनवाया था? तो जमुआई माता का मंदिर तेजकरण कह लो या फिर दुल्ले राय कह लो, ठीक है। पता नहीं अब इसका ये हमें अंतर पता नहीं चल रहा कि इनके दो नाम कैसे थे, लेकिन जमुआई माता का मंदिर पहले वहाँ पे एक रामगढ़ नाम से कस्बा था, ठीक है, और रामगढ़ नाम से कस्बा था जो दौसा के अधीन आया करता था, लेकिन बाद में दुल्ले राय ने जीत लिया था अपने ससुराल वालों के साथ मिलके। तो जम्मू व रामगढ़ उस स्थान का नाम रखा और माता का, माता जी का जो है मंदिर की प्रतिष्ठा करवाई, जो है जमुआई माता के नाम से प्रसिद्ध हुई, ठीक है। जमुआई माता का अन्य प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? तो इन सभी जगह है, भूनास में भी है, मैरोली में भी, बौड़की में भी, उपरोक्त सभी सभी जगह जमुआई माता का मंदिर स्थित है, ठीक है दोस्तों। तीर्थ यात्रा की सफल कामना के लिए पूजी जाने वाली माता जी का नाम कहते हैं हम पथवारी माता दोस्तों, और पथवारी माता का ऑप्शन में नाम ही नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, तीर्थ यात्रा को सफल बनाने के लिए पथवारी माता का पूजन किया जाता है, घर के बाहर स्थापित की जाती है। जोधपुर में स्थित मंदिर नहीं है। देखिए दोस्तों, जोधपुर में स्थित मंदिर नहीं है। चचिया माता जोधपुर में है, लटियाल माता भी जोधपुर में है, चामुंडा माता भी है जोधपुर में। सुगाली माता का मंदिर पाली जिले में स्थित है। कहाँ पे है? पाली जिले में स्थित है। बेहतरीन सवाल है दोस्तों। आउवा के चंपावतों की कुल देवी थी ये, पाली में स्थित है। अगला सवाल है देखो, अगला सवाल है कि जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी की बात करें तो ये थी आपके आवड़ माता दोस्तों, ठीक है। बाकी जो भी मंदिर है ना, यहाँ पे सात मंदिर है, तो सभी आवड़ माता का स्वरूप ही माना जाता है दोस्तों। अगला सवाल देखिएगा, अगला सवाल है, अर्बुदेश्वरी माता किसकी कुलदेवी है? अर्बुदेश्वरी माता किसकी कुलदेवी है दोस्तों? तो ये जो है परमारों की कुलदेवी है दोस्तों, और अर्बुदेश्वरी माता का मंदिर अपने सिरोही में है स्थित, ठीक है। प्राचीन मंदिर है, परमारों की कुलदेवी मानी जाती है। ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। लोक देवी रानी सती का वास्तविक नाम आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, तो इनको वास्तविक नाम की बात करें तो नारायणी इनका वास्तविक नाम था। रिद्धि बाई तो दोस्तों करणी माता का नाम था। दादी जी इनको लोग प्यार से कहते हैं रानी सती को, तो नारायणी माता या रानी सती माता, वास्तविक नाम नारायणी माता था, याद रखना, ठीक है। झुंझुनू में मेला भरता है, भाद्रपद अमावस्या को भरता है, ठीक है दोस्तों। तो ये मैंने आपको बताया कि आर एस के मॉडल पेपर आपको जल्दी ही देखने को मिलेंगे, और बस आपका सपोर्ट चाहिए, आपका स्नेह प्यार जो है बना रहे। दोस्तों देखिए, जो अपने प्लेटफॉर्म है, जो भी नाम से ये आपके सामने है, आप सर्च कर सकते हैं। और आपको क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें। प्लीज़ कमेंट करेंगे तो ही हमें पता चलेगा कि हाँ क्लास आपको ठीक लग रही है। और शेयर करना ना भूलें, हर क्लास को शेयर किया करें दोस्तों। कोई भी एग्ज़ाम की आप चाहे तैयारी कर रहे हो, B S T C, L D C है ना, पटवार या महिला ए एस आई, कोई भी भर्ती परीक्षा की तैयारी करें तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। सब कुछ कोर्स जो है फ्री दिया जा रहा है, rajasthan gk पीडीएफ भी जो फ्री दी जा रही है। ये टॉपिक हम अगला जो पढ़ेंगे पार्ट टू पढ़ेंगे, ठीक है। ऑल द बेस्ट आप सभी को, राधे राधे।